अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं एकदम क्विक झटपट बनने वाली चिकन फ्राई। अरे अल्लाह, बहुत ही मज़ेदार और झटपट उंगलियां चाटने वाली बनती है, तो ज़रूर बनाइएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए सबसे पहले आठ कली लहसुन की मैंने उखल में कूट लिया है, ये आप देख सकते हैं। अच्छा, लेकिन ये जो लहसुन है ना छोटे थे तो मैंने आठ लिए, बड़े हों आपके तो आप चार ही लीजिएगा। अब एक कढ़ाई का चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए, इसमें तेल डाल दीजिए अपने स्वाद अनुसार। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ दो छुंदा करी हुई यानी कि बारीक कटी हुई प्याज, और इसे डालकर बार बार चलाते हुए फास्ट आंच पर फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कर लीजिए जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं होती। ज़्यादा मत फ्राई कीजिएगा, एकदम डार्क कलर नहीं करना है हमें। प्याज का कलर आप देख रहे हैं बस शुरू ही हो रहा है चेंज होना। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया जो कुटा हुआ लहसुन था वो, और एक टेबलस्पून भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। चूल्हा मीडियम पर ही है और इसे भून लीजिए। थोड़ा सा मैं पानी का छींटा डाल देती हूँ सो that जो हमारी प्याज है वो ज़्यादा ना हो जाए ना, नहीं तो हम फ्राई करेंगे तो वो ज़्यादा हो जाएगी। और अब यहाँ पर जब भून जाए अदरक लहसुन का पेस्ट तो आधा छोटे चाय का चम्मच हल्दी डाल दीजिए और उसे भी मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए भून लीजिए एक मिनट तक। एक मिनट हो जाए तो यहाँ पर साइड पर मैंने रखे हैं आधा किलो चिकन है, मतलब साढ़े पाँच सौ तक साढ़े पाँच सौ तक की चिकन है, ये डाल दीजिए। धोई हुई चिकन है, इसमें मैंने आधा छोटा चाय का चम्मच नमक डाला है और इसे भी डालकर मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए चिकन और ये जो हल्दी वाली जो मसाला है नीचे उसके अंदर भून लीजिए। दो तीन मिनट तक जो चिकन है उसे भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक है ना जो चिकन है ना उसका कलर चेंज नहीं हो जाता। जब चिकन का कलर चेंज हो जाए तो यहाँ डाल दीजिए दो छोटे चाय के चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मैंने चूल्हा स्लो किया है कि एक बार मैं चला लूँ मिर्ची के पाउडर के साथ। अच्छा, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाला है तो मैंने दो डाला है। अगर आपकी स्पाइसी हो तो आप आपके स्वाद अनुसार डालिए, एक या आधी या जैसे आपको ठीक लगे आप वैसे ही डाल सकते हैं। चूल्हा मैंने फिर से मीडियम आंच कर लिया है और इसे बार बार चलाते हुए चिकन को ये जो मसाला है अभी हम मैंने डाला है लाल मिर्ची का पाउडर उसे भी भून लेती हूँ एक दो मिनट। जब आप देखें कि हल्का हल्का पानी छूटने लगा है चिकन का तो अब हम डाल देंगे मसाले, लेकिन बार बार चलाते रहिएगा कि नीचे लगे ना। हाँ, चिकन में डाल दीजिए एक छोटा चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर और थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर। आप एक छोटा चाय का चम्मच भी डाल सकते हैं। मैंने चूल्हा स्लो कर दिया है और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करके आप इसे तकरीबन बारह तेरह मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। आप चाहें तो मीडियम कर दें बीच में, आप चाहें तो स्लो कर दें, बार बार स्लो मीडियम करते रहें, लेकिन मैंने सिर्फ स्लो पर ही बारह मिनट तक पकने दिया है। बीच बीच में मैं इसे चला भी रही थी।
चलिए बारह तेरह मिनट हो चुके हैं, मेरी चिकन जो है वो अच्छे से गल चुकी है, क्योंकि छोटी चिकन थी और पीसेस भी आप देख सकते हैं छोटे थे। आप भी कोशिश कीजिएगा कि छोटे पीसेस ही रखा है और नीचे लग भी नहीं रहा है, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी चिटकी हुई नहीं है नीचे। अगर आपको लगे बीच बीच में जब आप दस बारह मिनट तक पका रहे हैं और आपको लगे कि नीचे नीचे लग रही है, थोड़ा सा पानी का छींटा मार दीजिएगा बस। एक दो बार मारने की लगे ज़रूरत तो डाल दीजिएगा पानी का छींटा। चलिए अब आप देख सकते हैं कि ये तकरीबन बारह तेरह मिनट हो चुके हैं, चिकन प्रॉपरली गल गई है। तो मैं यहाँ क्या कर रही हूँ, चूल्हे को कर देती हूँ मीडियम आंच और थोड़ा सा पानी का छींटा मार देती हूँ। जैसे समझिए ना वन फोर्थ कप से थोड़ा कम था। हाँ, अब इसे डालकर मीडियम आंच है, इसे बार बार चलाते रहिए और भून लीजिए थोड़ा सा। थोड़ा थोड़ा सा मुझे मसाला चाहिए, अगर आपको नहीं चाहिए तो आप पानी स्किप कर सकते हैं। थोड़े से कड़ी पत्ते डाल दीजिए, हरी मिर्चियाँ स्लिट करी हुई या बारीक काट कर डाल दीजिए और कोथमीर यानी कि हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल दीजिए और इसे मैं बार बार चलाते हुए इसे भून लेती हूँ। अब मैंने स्लो कर दिया चूल्हा क्योंकि मुझे थोड़ा सा मसाला ज़्यादा चाहिए होता है हर बार। तो आप चाहें तो पूरी तरीके से ड्राई हो जाए और तेल छूटने लगे तो वहाँ आप चूल्हे को कर दीजिएगा बंद, क्योंकि पानी भी सूख गया होगा और अच्छा सॉफ्टनेस आ गई होगी मसाले के अंदर भी। उसी समय मैंने चूल्हा स्लो करने के बाद दो छोटे चाय के चम्मच नींबू का रस डाल दिया। अब नींबू का रस अब आपके स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देख सकते हैं मेरे यहाँ का भी पानी सूख चुका है और तेल निकलने लगा है। चूल्हे को कर दीजिए बंद और ये हो गई हमारी चिकन फ्राई रेडी। बढ़िया सी। आप चाहें तो दाल के साइड पर एज ए साइड डिश बनाकर सर्व कर सकते हैं, रोटी के साथ भी आप इसे परोस सकते हैं। बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट लगती है, लिप स्मैकिंग रेसिपी है, ज़रूर बनाइएगा। सबसे पहले तो हरी मिर्चियाँ और लाल मिर्ची का पाउडर अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, इससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो की लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।